हाई एब्रिवान वेलकम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंड्स ये है मेरी हरिद्वार वाली ब्लॉगिंग और थो आप देख सकते हैं मैं गई थी वहाँ पर और मैं घाट पड़ गई और सुबह सुबह बिल्कुल चार बजे चले गए थे हम लोग और उसके बाद सबने नहाय करना में दोल्रे करें लृषन में और फिद्छी किटने डर रहे हैं नहाने में और और मुझे बहुत जाधा ही मजा आया वहाँ पर घंगाजी में नहाने बहुत ज़्यादा डर लगता है नहाने में डूकी लगाने में बस किनारे ही बैटके चेन को पकड़के बस थोड़ा बहुत नहाली और यहां मैं डूकी लगाओंगी बिल्कुल आधी-ाधी डूकी कुई मुझे बहुत डर लगता है डूकी माने में और आप देख सकते हैं यहां पर टीका लगवाया और यहां पर मेरी फ्रेंड भी टीका लगवा रही है उसके बाद हम लोगों ने धेर सारा फोटो सूट किया और यह देखिए यह नर नहा के रो रहा है और यह आप देख सकते हैं हम लोग सारे लोग यहां पर फोटो खिचवाने के लिए खड़ हैं सब लोग पोज दे रहे हैं और कितना सुंदर न जा रहा है ये सुबा का टाइम था एक तरफ सूर्य दिख रहा था बहुत बड़ा सा और एक तरफ चान दिख रहा था डूबता हुआ और सूर्य उगता हुआ बहुत ही सुंदर न जा रहा था वहां पे और देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा भीड है इस टाइम ये देखिए गंगा जी का पानी बिल्कुल बहता हुआ पानी है और उसके बाद हम लोगों ने वहाँ से फिर मंसा देवी की चढ़ाई स्टार्ट की सीडियों से ही और आप देख सकते हैं उपर से मंसा देवी थोड़ा उचाई पर थी तो हम लोग यहाँ पर देखिए मंदिर के अंदर गुसने वाले मंदरी के अंदर में वीडियो नहीं बना पाई तो कि बहुत जादा भीड थी उसके बाद हम लोग मंदिर से बाहर निकल कर एक छोटा सा पहार था उस पर चड़ गए सब लोगों ने फोटो किचवाया और नीचे देख सकते हैं आप कितनी गहडी खाई है यहाँ पर हम लोग ने बहुत सारे फोटो किच्वाए और यह देखिए मंदिर है मंसा देवी का उसके बाद हम लोग फोटो किच्वा के असीदे नीचे आने लग गया और सभी यहाँ पर अपनी ठकान दूर कर रहे हैं और हम लोग इस ताइब नीचे उतर जाएं और उसके पाद हम लोग नीचे जाके फिर हम लोग रूपे गए वहां से फिर सामान रखे फिर हम लोग होटल चले गए खाना खाने के लिए खाना खाके उसके बाद हम लोग निकल गए रिसी केस के लिए रिसी केस वहां से गंटी की दूरी पर थी, तो हम लोग निकल लिये अटो करके और यह दीखे यह हरी दौार से हम लोग निकल रहे हैं भाहर और गंगा जी का नजारा इतना सुद्दंद दिखता है, यह रिख्री केश का जानकी जूला है, लक्षमि जूला बंद है और यह जानकी जूला है जहाते हैं हम लोग बस जानकी जूला तक ही जहते हैं कि हम बहुत जादा था गय थे तो कि बहुत तेज धूप थी दोपहर का टाइम था और ट्रैपिक भी बहुत जादा यह आप देख सकते हैं यह रिसी केस का गंगा किनारे में हम लोगों ने थोड थोड़ा मन अच्छा हुआ क्योंकि बहुत ज्यादा था गहत है हम लोग और आप देख सकते हैं पानी कितना अच्छा लग रहा कितने आवाजें भी आप सुन पा रहे होंगे हल्की हल्की पानी की दूपते बहुत ज्यादा थी इसलिए थोड़ा थकावट हो गया वरना तो गंगा किनारे तो बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा था और यहां पर हम लोग मस्ती कर रहे हैं तो यह थी मेरी हरिद्वार वाली ब्लॉग तो आप लोग कैसी लगी आप लोग बताइए और मेरे चैन को लैक्शन सब्सक्राइब कीजिए का बाबाई